इस वीडियो में आपको Paytium Money Stock Trading के वीडियो में आपको यहां में लाइव ट्रेडिंग दिखाऊंगा किस तरीके से Share को Paytium Money Apps में आप आप आय कर सकते हो और किस तरह सी इसको Sell कर सकते हो लेकिनन इससे पहले जो important चीज़ यहाँ पर हम अब जो discuss करने वाले हैं वो यह है कि जैसे ही RBI ने आपको पता होगा कि announce किया था कि 29th February सी जो Paytm का जो payments bank है payments bank वो क्या हो जाएगा बंद हो जाएगा इस वज़े से लोगों में ये काफी misconception है कि Paytm कंप्लीटली ही बैन हो जाएगा मतलब Paytm की सारी services बंद हो जाएगी तो शायद कहीं जो Paytm money है Paytm money जिससे की आप trade करते हो जिसमें आपने डिमेट अकाउंट open किया हुआ या फिर करने की सोच रहे हो वो भी बंद हो जाएगा लेकिन ऐसा बिलकुल भी नहीं है ना तो Paytm money बंद होने वाला है ना ही आप Payt का है हर किसी का है उसका जो सिर्फ जो Paytm payments bank का पार्ट सिर्फ वो बैन होने वाला है यानि कि अगर आपका Paytm payments bank में savings account था तो आपको फर्क पड़ेगा आप उसको 29 February को बास use नहीं कर सकते हो और उससे related जितनी भी चीज़ें जुड़ी हुई थी चाहे अगर वो आपने कही पर एड कर रखा था लिंक कर रखा था वो सारी की सारी चीज़ें बैन होंगी अधरवाई जो Paytm है रीचार्ज वगारा यूपियाई किसी और बैंक के साथ आपने जोड़ रखा था वो सारी चीज़ें as it is चलती रहेंगी और Paytm money का जो stock trading चलता है Paytm money का जो एप है Paytm money इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा ये बिल्कुल safe है और इससे कोई मतलब ही नहीं है क्योंकि RBI bank को govern करती है और जो Paytm money app है ये पूरा इसका जो गौर्णिंग बोड़ी है जिसको जो इसको regulate करता है वो savvy है दोनों ही different यहाँ पे authorities हैं ये savvy इसको regulate करती है तो Paytm money में कोई दिक्कत नहीं है तो बात करेंगे अगर अपने अकाउंट अब तक नहीं खोला तो आप अभी अकाउंट उपन कर सकते हो नीचे लिंक आप में description में आपको link मिल जागा उपको खोलने का 24 गेंटे में अपका account उपन हो जागा और भी काविसार यहाँ पे benefits offers मिलेंगे जैसे क brokerage free का अभी offer चला detail आपको नीचे मिल जागी description में तो अभी यहाँ पे live screen चलाने से पहले आपको मैं बताना चाहता हूं कि इसमें कुछ brokerage charges भी रहते हैं पेटियम मनी के यहाँ अगर पेटियम मनी पे आप trading कर रहे हो पेटियम मनी stock trading कर रहे हो तो यहाँ पे आपको कुछ charges pay करने पड़ते हैं कुछ brokerage देनी पड़ती वो कितना है देखिए अगर तो आप delivery trading करते हो delivery trading करते हो तो इसमें आपको कितना देना पड़ेगा धाई percent और rupees 20 which hour is lower यानि कि अगर आज आप stock को खरीद रहे हो इसको 10 दिन 20 एक साल दो साल तक रखने वाले hold करके रखने वाले ह उसमें कितनी लगे कि brokerage आपकी या तो धाई percent माल लीजिए आप 500 रुपए से बग कर रहे है तो 500 रुपए छोटी amount तो धाई percent इसका जितना बनेगा वो लगेगा अगर आप लाखों में कर रहे हो तो भी maximum 20 रुपए से ज्यादे progress नहीं लगेगा पर executed order buy के उपर भी sell के उ गई और अगर आप internet trading करते हो internet trading में क्या होता अगर आज मान के चलो मैं शेयर को खरीद रहा हूं शेयर को बेच देगा, स्केयर अफ कर देगा, चाहे भले ही आपको लॉस क्यूं न हो जाए, और उसके बाद में क्या होगा, साथ में आपको हलकिस यहाँ पे अप्रॉक्सिमेंट पचास रुपए के आसपास की पेनल्टी भी लगा देता है, तो एगर इंट्राइट ट्रेड हैं, तो अब इंट्राइट का एक बेनिफट आपको यह मिल जाता है, यहाँ पे 5X तक का आपको लिवरेज मिल जाता है, उसका मतलब कहा है, मालेज आपने अपने अकाउंट में एक असर रुपए अड़ करें इंट्रेडिंग करने के लिए, तो यहाँ पे एक हजार के स्टॉक खरीद होगे, तो आपको 100 रुपए नाल लग करके 21 या 22 रुपए लगेगा 20 रुपए आपको पे करना पड़ेगा, यानि कि कम पैसे में आप ज्यादे स्टॉक खरीद लोगे, और 5 गुना जो होगा, जो आपको प्रॉफिट होगा, वो भी इसी के उपर होगा, लोज भी होगा, तो वो भी इसी के उपर होगा, चाहिए अपने पैसे कम एड़ करे हैं, लेकिन कंडिशन यही है, कि जा इसको सेम डे के, सेम डे आपको बेचना पड़ेगा, चाहिए आपको घाटा हो, चाहिए आपको फायदा हो, ओके, सिंपल is that, अब इसके बाद में कर stocks के उपर, अगर आप future and options में काम करते हो, अगर आप options trading करना चाहते हो, जैसे कि लोग के का करते हैं, options trading में interest लेते हैं, especially expiry के दिन, जो Thursday का दे होता है, options का expiry होता है, weekly भी होता है, और monthly भी होता है, indexing से तो weekly होते हैं, अदरवाई जो stocks के हैं, वो मन्तली होते हैं, तो उसका के है, चाहे तो आप options में काम कर लो, चाहे तो आप futures में काम कर लो, जब भी कोई भी lot आप buy करते हो, तो 20 रुपीज यहाँ पे fixed है, इसमें percentage कोशी ही नहीं है, 20 रुपीज पर executed order आपको तो pay करना ही पड़ेगा, यहाँ पे वो तो करना ही पड़ेगा, इसके लावा यहाँ पे यह तो होगा, जो pay team ने आप से charges लेने है, यह pay team के है, इसके लावा कुछ regulatory and statutory charges होते है, जिसमें जैसे कि STT charge है, delivery stocks के उपर 0.10%, buy के उपर भी, sell के उपर भी लगेगा, और intraday कर रहा हो, यह delivery के लिए है, अगर intraday कर रहा हो, तो intraday में क्या होता है, कि थोड़ा सा यह आपर कम लगता है, और कम भी लगता है, और साथ में आपर आपको एक यह है कि जो आपका intraday में 0.005% ही लगता है, sorry 0.05 नहीं, intraday पर कितना लगता है, आपका cash rate चार 0.02%, 0.025%, और वह भी कहाँ पर लगता है, सिरफ sell set पर लगता है, इसके लग कुछ other charges हैं, जैसे कि exchange के transaction charges है, savvy के turnover fees है, GST आपको यहाँ पर लगता है, 18%, 18% किसके उपर लगता है, जो भी आपकी brokerage वगरा बनती है, stamp duty जो भी लगता है, exchange के चार्टी, जो भी उन सभी का value निकलता है, उसके उपर 13% है, यानि कि यह सारे कुछ मिलाकर का मामावी से यहाँ पर amount बनती है, तो यह आपको pay करने पड़ते हैं, जो statutory regulatory charge है, तो भाई, किसी भी broker के साथ आप चलाए, आपको तो pay करना ही पड़ता है, और यहाँ पर यहाँ पर सारी चीजों को हमने देख लिए, इसके बाद में अभी यहाँ पर हम देखेंगे live trading का यहाँ आपको demo दिखाऊंगा, जो screen record का लगा सकते हो, इसके साथ साथ ही आपको यहाँ पे mutual funds में भी पैसा लगाने का option मिल जाता है, यानि कि आप चाओ तो इसमें से mutual funds लगा सकते हो, SIP कर सकते हो, systematic investment plan कर सकते हो, कि मानलेजी आपने एक हजार पांच share का budget चूज़ कर लिए, हर महीने आपने invest करता है, वो हर महीने आप invest करते जाओगे, और उसके उपर आपको अच्छा खासा return मिलता है over the period of time, तो mutual funds भी कर सकते हो, stock trading भी कर सकते हो, तो सभी चीज़ों को देखने के बाद हो, काफी अच्छा लगा होगा, अब यहाँ पे हम चलते हैं सिधा, screen के उपर, जो मैंने screen record कर रखा है, app के अंदर तो उसको हम live देखते हैं किस तरही के से हम share को buy करते हैं, किस तरही के sell करते हैं, और इससे आपको पूरा का पूरा यहाँ पर detail information मिल जाएगा, इस वीडियो को देखने का बाद कोई doubt, question or please come down, उसमें आ जाईगी का है, तो चली क्लिप को start करते हैं, और अपने app को login कर लाग सकते हो, कोई भी stock मतला लग लग बना सकते हो, अब watch list बना लेने के बाद क्या करोगे, watch list क्लिक करके उसमें जो भी stocks आपने add करना है, या फिर आपने state bank of india add करना है, जो भी stocks में आप interested हो, उसको click करोगे, ऐसा सामने आएगा, three dots पे click करोगे, और वहाँ से क्या हो जाएगा लीजिए, और यहाँ पर message आगी, add to watch list successfully आपका message आजागे, यानि कि वो stocks आपकी watch list में अब add हो गया है, अब आज़े दिये stock को buy करने का, एक बार आपने जब से watch list में अब को लगता है, आपको buy करना है, तो again हम क्या करेंगे, जिस भी stock को buy करना है, उसको search कर सकते हैं, आप आपके watch list में देखें, यहाँ पर sell और buy का नीचे आपको button मिल जागा, buy करना है, buy वाले पे उपर click करेंगे, और buy पर जैसे ही हम आगे click करते हैं, आपको यहाँ पर दो options मिलता है, एक delivery का, और एक मिलता है आपका, यहाँ पर intraday का, अगर तो intraday करना है, अगर आज ही खरत आपके प्राइस डाल देंगे, और यहाँ पर का करेंगे, swipe to buy कर देंगे, जो नीचे आपको button buy का वहाँ पर करेंगे, और एक आपके phone के उपर रहके, आपके confirmation आजाता है, और यहाँ पर जो आपका order है, successfully लगी जाता है, और जिसको आप order वाले section में जाकर के easily check कर सकते हैं, झाहँ पोलत करेंगे, आपके करेंगे, जाक हो आपके हैं, और यहाँ करेंगे, और Sna降पके सकते हैं, जो दो आपके सकते हैं, ञापके आपको regulation, और जो एक आपके कार मात जaking उता है रहाँ पर कि apparently बाहाँ वाले आपके हैं रहाँbased हैं, ह कंब है तो आपके सब्हें हैं स